नमस्कार। जिस तरह से पुलवामा हादसे के बाद कांग्रेस ने मोदी सरकार और सेना पर सवाल खड़े किए थे, एयर स्ट्राइक के सबूत भी कांग्रेस ने मांगे थे, उसी तरह से अब शिवसेना ने सीडीएस बिपिन रावत के हेलीकॉप्टर क्रैश हादसे पर सवाल उठाए हैं। उखाड़ दिया वाले पत्रकार संजय राउत ने सीडीएस बिपिन रावत के हेलीकॉप्टर क्रैश मामले में शंका जताते हुए कहा है कि इतना एडवांस टेक्नोलॉजी वाला हेलीकॉप्टर एम आई सेवनटीन क्रैश कैसे हो सकता है। शिवसेना ने कांग्रेस की राह पकड़ते हुए सेना और मोदी सरकार पर हमला बोलना शुरू कर दिया है। अब शिवसेना से कांग्रेस नीति की बू आना शुरू हो चुकी है, क्योंकि शिवसेना ने सोनिया गांधी के सामने घुटने टेककर उत्तर प्रदेश और गोवा चुनाव में कांग्रेस के साथ मिलकर उतरने का फैसला ले लिया है। उखाड़ दिया वाले पत्रकार संजय राउत पिछले तीन दिनों से दिल्ली में डेरा डाले हुए हैं। सबसे पहले उन्होंने सोनिया गांधी के दरबार में हाजिरी लगाकर उनसे मुलाकात की। उसके बाद मंगलवार को राहुल गांधी से और बुधवार को प्रियंका गांधी वाड्रा से मुलाकात करने के बाद शिवसेना ने कांग्रेस के साथ मिलकर यूपी और गोवा में चुनाव लड़ने का ऐलान कर दिया है। उत्तर प्रदेश और गोवा में शिवसेना का हाथ कांग्रेस के साथ, इस तरह के संकेत खुद संजय राउत ने दिए हैं। लेकिन दूसरी तरफ उद्धव सरकार की सहयोगी पार्टी एनसीपी ने उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव की समाजवादी पार्टी के साथ उतरने का फैसला लिया है और गोवा में ममता बनर्जी की पार्टी टीएमसी को समर्थन करने का ऐलान एनसीपी कर चुकी है। एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने थर्ड फ्रंट बनाने को लेकर ममता बनर्जी को ठुकरा दिया, लेकिन अंदर खाने कांग्रेस से किनारा करने का फैसला भी ले लिया है और उसी का परिणाम रहा कि यूपी में समाजवादी पार्टी और गोवा में टीएमसी को समर्थन करने का ऐलान एनसीपी नेता नवाब मलिक कर चुके हैं। ऐसे में अब महाविकास अघाड़ी गैंग की एक पार्टी एनसीपी कांग्रेस के विरोध में जाएगी तो फिर उद्धव सरकार का क्या होगा? क्या महाराष्ट्र में अब कांग्रेस एनसीपी के साथ समर्थन वाली सरकार में बनी रहेगी? ये एक बड़ा सवाल महाराष्ट्र की राजनीति में उठ खड़ा हुआ है, जिसने उद्धव सरकार में हड़कंप मचा करके रख दिया है। एक तरफ सोनिया माता ने शरद पवार को फाइनल अल्टीमेटम देते हुए थर्ड फ्रंट बनाने से किनारा करने का आदेश सुनाया, तो दूसरी तरफ एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने पवार गेम खेलते हुए यूपी और गोवा में कांग्रेस के खिलाफ उतरने का फैसला ले लिया, जो शिवसेना की उद्धव सरकार के लिए कतई अच्छे संकेत नहीं है। ऐसे में अब यूपी का चुनाव महाराष्ट्र की महाविकास अघाड़ी गठबंधन वाली उद्धव सरकार में खलबली मचाएगा, क्योंकि Uddhav Thackeray को कांग्रेस और एनसीपी दोनों का समर्थन चाहिए सरकार चलाने के लिए। लेकिन शिवसेना ने कांग्रेस की सोनिया माता के सामने झुककर एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार को नाराज कर दिया है।
ऐसे में अब अगाड़ी गैंग में फिर से आपसी तकरार सामने आएगी, जो निश्चित तौर पर Uddhav Thackeray की सीएम कुर्सी के लिए घातक साबित होगी। एक तरफ महाराष्ट्र की राजनीति में आपसी तकरार की खबरें आ रही है, तो दूसरी तरफ ईडी अनिल देशमुख की संपत्ति जब्त करने के लिए कमर कस चुकी है, जिस पर अनिल देशमुख की पत्नी आरती देशमुख ने मुंबई हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया है ताकि उनकी संपत्ति को जब्त करने पर रोक लगाई जा सके। 100 करोड़ रुपए वसूली कांड और ट्रांसफर पोस्टिंग घोटाले के आरोप में जेल में बंद महाराष्ट्र के पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख की संपत्ति भी ईडी जब्त कर सकती है। मुंबई हाईकोर्ट की तरफ से इस पर 10 दिसंबर को सुनवाई होगी, जिसके बाद अनिल देशमुख की संपत्ति जब्त करने पर अंतिम फैसला होने की उम्मीद है। इसके साथ ही अनिल देशमुख के पीए और उनके एक अन्य साथी जो उनके साथ जेल में बंद हैं, 100 करोड़ रुपए वसूली कांड के मामले में उनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया गया है। अब अनिल देशमुख और उनके दोनों साथी जेल में ही रहेंगे। ऐसे में एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार, एनसीपी के नेता पूर्व गृह मंत्री अनिल देशमुख सहित उद्धव सरकार को एक से बढ़कर एक झटके मिल रहे हैं, जो आघाड़ी गैंग में आपसी फूट को जन्म देंगे। कुल मिलाकर महाराष्ट्र की उद्धव सरकार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा है और यूपी विधानसभा चुनाव को लेकर एनसीपी, कांग्रेस, शिवसेना तीनों पार्टियां एक बार फिर से आमने सामने होंगी, जिसका फायदा विपक्ष उठा सकता है। अगाड़ी गैंग में चल रही आपसी तकरार ही मुख्य कारण रहा होगा कि BJP नेता और केंद्रीय मंत्री नारायण राणे ने मार्च 2022 तक उद्धव सरकार गिरने की भविष्यवाणी की थी और अब इनके परिणाम सामने आने शुरू हो चुके हैं। अजीत पवार की 1400 करोड़ रुपए की संपत्ति ईडी जब्त कर चुकी है, जिसको लेकर के शरद पवार BJP नेताओं से लगातार संपर्क में थे, उनके साथ मीटिंगें चल रही थी, इस तरह की खबरें आ रही थी। कहीं ना कहीं केंद्रीय जांच एजेंसियों की जो रफ्तार है उनको कम करवाना चाहते थे ताकि पवार परिवार की संपत्ति को बचाया जा सके, लेकिन ईडी ने कर, बड़ी कार्रवाई करते हुए 1400 करोड़ रुपए की संपत्ति पवार परिवार की जब्त कर ली, जिसका सीधे तौर पर कनेक्शन अजीत पवार से है। और इसी जांच की आंच से बचने के लिए एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार लगातार BJP नेता और केंद्रीय मंत्रियों के संपर्क में हैं। कुल मिलाकर के कहा जा सकता है कि महाविकास अघाड़ी गठबंधन की तीनों पार्टियों में आपसी तकरार काफी ज्यादा है और फिलहाल जो बड़ी खबर यूपी चुनाव और गोवा चुनाव को लेकर के आई है, उससे भी महाविकास अघाड़ी गठबंधन में आपसी तकरार होना निश्चित है। जिस तरह से कांग्रेस के दबाव में आकर के शिवसेना ने कांग्रेस का साथ देने का निर्णय लिया है, उसी तरह से एनसीपी ने कांग्रेस के दबाव को ठुकरा दिया है। हालांकि एनसीपी को सोनिया गांधी की तरफ से अल्टीमेटम सुना दिया गया था कि यदि आप थर्ड फ्रंट बनाने को लेकर के ममता बनर्जी के साथ जाएंगे तो निश्चित तौर पर महाराष्ट्र से कांग्रेस अपना समर्थन वापस ले लेगी, जिसके बाद उद्धव सरकार गिरेगी और उनके हाथों से यदि सरकार निकली तो फिर पवार परिवार का क्या होगा। भ्रष्टाचार के आरोपों में लिप्त है, इस तरह की जांचें चल रही है, राष्ट्रीय एजेंसियां पवार परिवार के खिलाफ जांच कर रही है, तो निश्चित तौर पर पवार परिवार के साथ साथ एनसीपी के कई बड़े नेता और मंत्री भी जेल जाएंगे। और इसी डर के चलते शरद पवार ने ममता बनर्जी को ठुकरा दिया। लेकिन अंदर खाने गोवा में टीएमसी को समर्थन करने का जो फैसला शरद पवार ने लिया है, उससे भी सोनिया माता नाराज है और उत्तर प्रदेश में कांग्रेस को ठुकरा करके समाजवादी पार्टी को जो समर्थन करने का फैसला एनसीपी की तरफ से लिया गया है, उससे भी एनसीपी और कांग्रेस में तकरार होना निश्चित है। महाराष्ट्र के जो एनसीपी के नेता हैं, कांग्रेस के नेता हैं, वो आए दिन लड़ते झगड़ते रहते हैं, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन शिवसेना ने सोनिया माता के सामने घुटने टेक करके शरद पवार को नाराज कर दिया है, एनसीपी के नेताओं को नाराज कर दिया है, जिसका पूरा घाटा उद्धव सरकार को होगा। Uddhav Thackeray की सीएम कुर्सी पर फिर से संकट के बादल मंडराएंगे। जिस तरह से एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार ने थर्ड फ्रंट बनाने को लेकर के ममता बनर्जी को जरूर ठुकरा दिया, लेकिन विधानसभा चुनाव में समर्थन को लेकर के ममता बनर्जी के साथ हैं, उससे कांग्रेस काफी नाराज है। कुल मिलाकर के महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार में एक तरफ भ्रष्टाचार के मामले खुलकर के सामने आ रहे हैं, ईडी पवार परिवार की 1400 करोड़ रुपए की संपत्ति जब्त कर चुकी है और अब अनिल देशमुख की संपत्ति जब्त करने की तैयारी में ईडी चल रही है। ऐसे में शरद पवार पर कई तरह के दबाव भी बढ़ रहे हैं, जिसको लेकर के महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार में आपसी तकरार होना फिक्स है। कुल मिलाकर कहा जा सकता है कि महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार में कुछ भी ठीक नहीं चल रहा और फिलहाल महाविकास आघाड़ी गठबंधन सरकार को लेकर के एनसीपी सुप्रीमो शरद पवार किस तरह का फैसला लेंगे, क्या कांग्रेस एनसीपी के समाजवादी पार्टी के साथ जाने के बावजूद भी उद्धव सरकार में बनी रहेगी, गोवा में टीएमसी के साथ जाने के बावजूद भी क्या कांग्रेस और एनसीपी का गठबंधन बना रहेगा, इस पर आप अपने विचार में कमेंट बॉक्स में बताएं। साथ ही वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।